News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa.
नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ में आशुतोष तिवारी हाजिर हैं प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर की बात करते हैं, पंचायत चुनाव का बिगुल जो है वो बज चुका है और अब पंचायत चुनाव के लिए कल से नामांकन की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। चुनाव आयुक्त ने अलग-अलग Madhya Pradesh के अलग-अलग जिलों में जहां पर चुनाव होना है वहां के वहां के कलेक्टर और एसपी को निर्देशित कर चुके हैं और तमाम जो है व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने की बात कही जा रही है। खास तौर पर उन जगहों पर नज़र बनाने की बात कही जा रही है जहां पर दूसरे राज्य के राज्य जो है वो लगा हुआ है। बॉर्डर वाले इलाकों पर विशेष निगरानी की बात कही जा रही है। आज तमाम जो है जिला अधिकारियों ने आज ये सुनिश्चित किया है कि जिन लोगों ने भी अपना शस्त्र रखा है उन शस्त्र को वो थाने में जमा कराएं और लाइसेंस निरस्त करने के बाद जो है वो कही जा रही है। इसके अलावा भी तमाम जिला बदर के आरोपी और तमाम आपराधिक जो प्रकरण जिन पर दर्ज हैं उन पर निगरानी रखने की बात कही जा रही है। व्यवस्थाओं को बनाने के लिए प्रशासन क्रमबद्ध तरीके से अपना काम कर रहा है और इसके अलावा जो है जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं कि अब जो है इस चुनाव में 60 साल वालों की ड्यूटी नहीं लगेगी, मतदान कर्मी कम पड़े तो दूसरे जिलों से बुलाए जाएंगे अधिकारी और कर्मचारी। अधिकारी और कर्मचारियों की तैनाती को लेकर जो दिशा निर्देश दिए गए हैं कि जो लोग जिन क्षेत्र में बहुत दिन से जमे हुए हैं उनका तबादला कर दिया जाए। राज्य निर्वाचन आयोग ने यह सख्त आदेश दिया है कि मतदान दल उस ब्लॉक विकासखंड में ड्यूटी नहीं करेंगे जहां पर वे पदस्थ हैं। दूसरे व तीसरे स्तर पर महिलाओं की ड्यूटी उसी ब्लॉक में लगाई जा सकती है। पीठासीन अधिकारी नहीं बनेंगे, सहकारी संस्था और मंडी के अधिकारी कर्मचारी बनेंगे। पंचायत चुनाव के लिए नामांकन की प्रक्रिया सोमवार को 13 दिसंबर से पहले शुरू होने जा रही है। इससे पहले राज्य निर्वाचन आयोग ने कलेक्टरों के दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं और आयोग ने कहा है कि चुनाव कराने के लिए मतदान कराने वाले पीठासीन अधिकारियों और मतदान अधिकारियों की जिलों में कमी होने पर अन्य जिलों से पूर्ति की जाएगी। तो कुल मिलाकर जो है वो प्रशासन पूरी तैयारी कर रही है और इन तैयारियों के बाद अब देखना होगा कि आगे पंचायत चुनाव में किस तरह की दिक्कतें सामने आती हैं या फिर प्रशासन ये जो प्रशासन के सामने जो एक शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव कराने की जो चुनौती है उस पर प्रशासन खरा उतरता है और तमाम व्यवस्थाओं को सुधारते हुए ये जो है कराए जाते हैं। तो ये जो प्रथम चरण का जो कार्यक्रम है, नाम निर्देशन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि 20 दिसंबर है और पत्रों की जांच 21 दिसंबर को सुबह साढ़े दस बजे से होगी। 23 दिसंबर को दोपहर 3 बजे तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। 23 दिसंबर को नाम वापसी के ठीक बाद चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाएंगे। जरूरी होने पर 6 दिसंबर 2022 को मतदान होगा। वहीं अब बात करते हैं दूसरी खबर के हेलीकॉप्टर क्रैश जो दुर्घटना हुई, इसमें हमारे इतने जवान जो हैं शहीद हुए। सीडीएस विपिन रावत के साथ साथ इतने जवानों के बलिदान जो है वो अब उसको अभी भी उसका जिक्र इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी भी लगातार जो है पार्थिव शरीर पहुंच रहे हैं, क्योंकि ये घटना भले ही पुरानी हो, पंचतत्व में Madhya Pradesh के जितेंद्र जो है वो विलीन हुए हैं। शहीद के डेढ़ लाख शहीद को डेढ़ शहीद को जो है आज शहीद भोपाल, शहीद का पार्थिव शरीर भोपाल आया और भोपाल के बाद उनके गांव के लिए भेजा गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने एक करोड़ की सम्मान निधि देने की घोषणा की है। सीएम शिवराज सिंह चौहान खुद वहां पर पहुंचे थे और उन्होंने श्रद्धांजलि व्यक्त की है। शहीद के डेढ़ साल के बेटे के सामने छोटे भाई ने शहीद को मुखाग्नि दी है। तमिलनाडु हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद पैरा कमांडो जितेंद्र कुमार वर्मा पंचतत्व में विलीन हो गए हैं। रविवार को Madhya Pradesh के सीहोर जिले के पैतृक गांव धामांदा में अंतिम संस्कार हुआ है। छोटे भाई धर्मेंद्र ने शहीद के डेढ़ साल के बेटे के सामने उन्हें मुखाग्नि दी है। तो ये शहीदों को आज हर कोई याद कर रहा है, उनकी बहादुरी और शौर्य को हर कोई सलाम कर रहा है। पिछले कई दिनों से जो पूरे देश में जो माहौल था, पूरे देश, पूरा देश जो गमगीन हुआ इस हेलीकॉप्टर क्रैश की दुर्घटना से, हर किसी के मन में जो पीड़ा पहुंची, इसको भी ध्यान में रखते हुए सीएम शिवराज सिंह चौहान खुद वहां पर पहुंचे थे और उन्होंने एक करोड़ रुपए की जो है एक करोड़ रुपए की सम्मान निधि देने की उन्होंने ऐलान किया है और इसके अलावा शहीद की पत्नी को उन्होंने सरकारी नौकरी देने का वायदा भी किया है और इसके अलावा एक स्कूल का नाम भी शहीद के नाम पर रखा जाएगा। ये तमाम जो हैं ये ऐलान किए गए हैं। अब बात करते हैं तीसरी बड़ी खबर की। उत्तर में बर्फबारी के कारण लगातार जो है उत्तर भारत में ठंड का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। Madhya Pradesh में भी ठंड का असर देखने को मिल रहा है। ग्वालियर में सबसे कम यहाँ पर तापमान है पाँच डिग्री, पाँच दशमलव चार डिग्री सेल्सियस और एमपी में ग्वालियर जो है वो सबसे ठंडा है। ये, ये दूसरे नंबर पर नौगांव और सीजन में पहली बार तापमान छः डिग्री सेल्सियस से नीचे आया है। जो इस, इस अभी जो जो अनुमान जताया जा रहा है कि अगले 18 तारीख के बाद और कड़ाके की ठंड होगी। ग्वालियर में सर्दी का सितम जारी है, लगातार रात का तापमान गिरता जा रहा है। ग्वालियर में शनिवार रविवार की रात पूरे प्रदेश में सबसे ठंड रात रही है। वहीं ये जो हाड़ कपाने वाली ठंड की, की शुरुआत जो है अठारह अठारह से होने वाली है, ऐसा जो है मौसम विभाग का अनुमान है। और ग्वालियर के बाद नौगांव पाँच दशमलव सात डिग्री सेल्सियस और उमरिया छः दशमलव एक डिग्री सेल्सियस सबसे ठंड है। लगातार गिरते तापमान से फिलहाल राहत मिलने की उम्मीद कम ही नज़र आ रही है, लेकिन ठंड बढ़ने के चलते सड़कों में अलाव जलाना शुरू हो गए हैं। पर लेकिन नगर निगम ने अभी तक सार्वजनिक तौर पर अलाव जलाने की व्यवस्था नहीं की है। वहीं अब बात करते हैं चौथी बड़ी खबर की। पंचायत चुनाव को लेकर जो दिशा निर्देश दिए गए, ये हमने आपको बता दिया बता दिया है। कलेक्टर्स को चुनाव आयुक्त ने जो आदेश दिए हैं, यह भी अब एक तरह से स्पष्ट हो गया है। लेकिन अब जो पार्टियाँ हैं वो अब बैठकें कर रही हैं और रणनीति बना रही हैं। भाजपा की मंडल कार्य समिति की बैठक हुई है। पंचायत चुनाव से बूथ स्तर पर जो है विस्तारक योजना पर चर्चा की जा रही है और कांग्रेस और अन्य पार्टी के कार्यकर्ताओं को साधने पर भी फोकस की जा रही है। तो कांग्रेस और बीजेपी अब इस सियासी मैदान में उतरती हुई नजर आ रही है। हालाँकि कांग्रेस अभी तक ये आरोप लगा रही थी आरक्षण प्रक्रिया में जो पेंच फंसा हुआ था उसको लेकर तमाम आरोप प्रत्यारोप का दौर अभी तक कांग्रेस की ओर से जारी था। वहीं बीजेपी का जो एजेंडा है उस एजेंडे की अगर बात की जाए कि इस विस्तारक एजेंडे में क्या है, तो 20 से 30 जनवरी के बीच गांव-गांव जाकर पार्टी से लोगों को जोड़ने का काम बीजेपी करेगी। स्थानीय स्तर पर क्रमिकों की जानकारी प्रदेश संगठन को दिया जाएगा और इस विशेष कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग पर देने की जिम्मेदारी होगी। राष्ट्रीय, प्रादेशिक और एवं जिला कार्य समितियों की बैठक के बाद अब भाजपा के प्रदेश में 1070 मंडलों में कार्य समिति की बैठक रविवार को होगी। इस बैठक में पंचायत चुनाव से लेकर बूथ विस्तारक पर चर्चा होगी। हर मंडल में चुनिंदा व पार्टी के लिए समर्पित कार्यकर्ताओं को विस्तारक बनाया जाएगा, जो पूरे प्रदेश में 20 से 20 जनवरी के बीच गांव-गांव में घूमकर संगठन की खामियों का पता लगाएँगे और प्रदेश नेतृत्व को रिपोर्ट देंगे। इसके अलावा पिछले महीने 26 नवंबर को प्रदेश की कार्य समिति की बैठक में यह प्लान तैयार किया गया है, जिसमें मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश प्रभारी पी मुरलीधर राव और प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा मौजूद रहे। पार्टी सूत्रों का यह कहना है कि विस्तारकों को कांग्रेस और अन्य पार्टियों के ऐसे मजबूत कार्यकर्ताओं को भी अपने खेमे में लाना है। बीजेपी में शामिल कराने के लिए उन्हें साधने की जिम्मेदारी भी दी गई है। जो उपेक्षित हैं उसके लिए विस्तारकों को बाकायदा ट्रेनिंग भी दी जाएगी और प्रदेश के सभी मंडलों की कार्य समिति में विस्तारकों का चयन होगा। तो ये एक तरह से जो राजनीति है कार्यकर्ताओं को शामिल कराने की अपनी पार्टी में, और बीजेपी जो इस पर काम कर रही है, स्ट्रेटजी के साथ, रणनीति के साथ काम कर रही है, तो बीजेपी पंचायत चुनावों को भी ध्यान में रखकर पूरी तरह से अपनी ताकत झोंकने के मूड में दिखाई दे रही। तो ये थी प्रदेश की चार बड़ी खबरें। ऐसी तमाम खबरों के साथ हम रोजाना आपके बीच हाजिर होते रहेंगे। आप बने रहें Vindhya Times के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor, Rama Govind Palace, Rewa.